शलब आसन शलब एक संस्कृत शब्ध है जिसका हिंदी में अर्थ है पतंगा या टिड़ा इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें अपने माथे को अपने हठेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दे अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़े अब अपने दोनों हाथों को अपने शरीर के समीब इस तरह रखें कि आपकी हथेलियां आस्मान की ओर हो और आपकी ठोड़ी जमीन पर हो एक गहरी सास लेते हुए सिर्फ अपने नितंब यानी कूलों की मानस्पेशियों के सहारे अपने पैरों को जमीन से उपर उठाएं आप अपने पैरों को सिर्फ उत्रा ही उपर उठाएं जितना आप बिना अपने घुटनों को मोड़े उठा सकें आप पेरों को उपर उठाए रखने के लिए अपनी पाहों का सहारा ले सकते हैं, जिससे आप अपने शरीर को स्थिर रख सके हैं। अब इस स्थिति में सामाने रूप से सांस लिए और छोड़ें और 10 से 20 सेकंड तक आराम से रहें। ये आसन सायाटिका एवं पीट के निचले हिसे में हो रहें दर्ज से रहत देता है। कूल हो और गुर्दों के आसपास की मान स्पेशियों को आकार देता है। इस आसन को नियमित रूप से करने पर जांगों की चर्वी घट्टी है और वजन कम होता है। ये आसन हमारे पेट के लिए भी लापकारी है और पाचन क्रिया में सहायक सिद होता है। गर्भवती महिलाओं, पेप्टिकल्स, हर्निया, हाई बीपी और रिदय के रोग्यों को ये आसन नहीं करना चाहिए। अगर आपकी पीट के निचले हिस्से में बहुत दत हो, तो इस आसन को सावधानी के साथ करना चाहिए। 10 से 20 सिकेंड तक इस थिति में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे टांगों को वापस जमीन पर ले आए। अब मकरासन में आने के पश्चात विश्राम करें। ये आसन आपके मानसिक तनाव और ठकान को भी दूर करता है।